आज साई गोल्ड इंडिया से जुड़ने वाले हजारों लोगों की जिन्दगिया बदल रही है सन 2010 में शुरू भी साई गोल्ड इंडिया ने आज भारत में MLM इंडस्ट्री के नाई सुत्रों को छुआ है और सफलता के कई उधारन भी स्थापत किये है इन सब कश्रे जाता है ऐसे लोगों को जिन्नोंने शुरुवाती दोर में कमपनी का साथ दिया और आज काम्याबी के शिखर पर खड़े है जो कह सकता है वो कर सकता है जो करता है वो जीता है और दुरिया हमिशा जीतने वालों के साथ होती है क्या आप में है वो जोश, वो जुनूल, क्या आपके सपने बुलंद है, क्या आप जीना चाहते हैं एशो राम की जिंदिगी, क्या आप पाना चाहते हैं आर्थिक आजादी, क्या आप चाहते हैं ऐसा बिजनस जो आपकी जिंदिगी बदलते है, क्या आप ही पाना जाते हैं जिन्दगी की रहा में आपको कई मसीबतों और परिशानियों का सामना करना पड़ेगा लेकिन वो तब तक आपका कुछ नहीं बिगार सकती जब तक आप कमजोर ना पड़े आपकी काम्याबी पूरी तरह से इसी बात पर नहीं भर करती है कि आप उनको किस नजरिये से देखते हैं ऐसे ही एक शक्सियत है राकेश ठाकोर जिसने अपनी परिशानियों को काम्याबी में बदला और आज एक बेहदर लाइस्टाइल जी रहे हैं जिन्दगी में आगे बढ़ते हुए हम रोज कई मुश्किलों से गुजरते हैं बाधाय आती हैं लेकिन एक चीज जो हमेशा हमारे अंदर एक नई उर्जा भरती है वो है अपने जीवन में एक लक्षे बनाना और हर रोज उसे देखना एक ऐसे ही व्यक्ति है जिन्होंने अपनी काम्याबी को अपना लक्षे बना कर आगे बढ़ने की शुरुआत की और आज वो काम्याब है राकेश ठाकुर लाइब की ऐसी शुरुआत रही स्ट्रगल बहुत किया इलेक्ट्रोंस का काम शुरू किया फिर उसके बाद आइस्था इस्था टेंट हाउस की उसमें आया मैं कुछ ऐसा करने की सोच दी कि दुनिया को लगे कि कि हाँ कुछ किया है लेकिन ऐसा हो नहीं पारा थे एक लेवर क्लास बोल सकते हैं लेवर क्लास की कैटेगरी में आता था मैं तो लेवर क्लास की कैटेगरी में क्या कुछ से दुक होते हैं वो मैं अच्छी तरह से जानता हूँ क्योंकि मैंने पीट पे 80-80-90 की लोका भी बोज उठाया है ऐसे ऐसे काम भी किये हैं जो एक लेवर क्लास से भी बगतर जिनकी होती है वो लोग जो काम करते हैं वो काम भी मैंने किये हैं तो उन चीजों को महसूस किया हुआ है तो आज जाहिर सी बात है कि आज जिस मुकाम पे हूँ साइंग गोल से मेरे को इतनी स्पोर्ट मिली है, इतना कुछ मिला है, तो मेरे लिए तो ये बहुत बड़ी बात है. मेरे साथ कुछ ऐसे हाथसे हुए, मैं जब शोगी में आया, शोगी में मैंने काम शुरू किया, तो मातर चार सूर पए घर से लेके आया, चार सूर पए से मैंने पांदारी शुरू की थी, लेकिन दो जार आट तक मैंने ऐसा मुकाम हसित कर लिया था कि मैंने तीन-चार गाडिया भी ले ली थी, मेरा कारवार भी ठीक चल पड़ा था, लेकिन एक ऐसा तु भान आया कि गाडियों के भी एक्सिडेंट हो गए, मेरा अपना भी एक्सिडेंट हो गया, मेरी एक जो आंखे उसमें चोट लगई और यह डेमेज होगी उस दौरान मेरे को फाइनेशली में बहुत जादा दिकत में आ गया था ऐसा लग रहा था कि जिन्दगी अब खत्म हो गई हर चीज जो चीज मैंने खुन पसीने से कमाई थी महने से कमाई थी हर चीज मेरी बिक्ती हुई अब मेरे खत्म हो गए इस बिजनेस में सबसे बड़ी बात यह है कि सचाई है जो लोग काम कर रहे हैं उन लोगों की नियत को देखके वो किस नियत से काम कर रहे हैं मेरे को सबसे अच्छा यही लगा कि यह अच्छी नियत से काम हो रहा है इसलिए मेरे को सबसे बैस्ट ल इसलिए मैंने कभी MLM में काम नहीं किया, लेकिन इस चीज, इस कंसेप्ट में मैंने एक चीज देखी कि सच्चाई, इमानदारी हर चीज है और एक सुक्सेस होने के लिए अगर इमानदारी किसी भी काम का बेस है तो मैंने समझता कि उस काम को कोई घाटा हो सकता है जिन समस्याओं को लेके मैं चिंतित रहता था, मेरी लाइफ में मतलब शंकासी बनी रहती थी, आज रून शंकाओं से मैं मुक्तू हूँ राकेश ठाकूर अपनी काम्यावी के संगर्शों में लगे रहे और उनकी जिन्दगी के संगर्शों को काम्यावी में बद्ला साई गुर्ड इंडिया ने, जिससे जुर्दे ही उनकी जिन्दगी को एक नई दिशा मिली, जिसकी बदौलत राकेश ठाकूर ने वो सभी पाई जो वो सोचा करते थे और आज वे इस काम्याबी से बेहत खुश भी हैं। राकेश ठाकूर की इस काम्याबी में उनके परिवार का पूरा सहयोग रहा। आज राकेश ठाकूर की इंकम लाखों में हैं। और वो अपनी कमाई से वे सभी चीजे खरीच चुके हैं जो हराम इंसान की जरूरत होती है। अपनी फैमिली से बेहत प्यार करने वाले राकेश ठाकुर आज अपने परिवार वालों के साथ एक रॉयल लाइफ जी रहे हैं। बहुत टाइम से मैं किसी ऐसे काम की तलाश में था कि जिससे मेरे को कुछ ऐसा कुछ आर्म कर पाता मैं कि कुछ समाज के लिए करूँ क्यूंकि आज की डेट में पैसा होना सबसे पहली बात है। और साइंग ओल्ड की अगर मैं बात करूँ तो इससे जुड़के पैसा ही नहीं कमाया। यहां पर पहले मैं अगर कहीं बाहर भी निकलता था तो मेरे जैसे कहीं आउट आउप स्टेशन दो लोग जानने वाले होते थे चार लोग जानने वाले होते थे। लेकिन आज की डेट में अगर मैं कहीं चंडीगर जाता हूँ या दिली जाता हूँ तो कहीं भी किसी भी स्टॉपेज पर रुखता हूँ तो वहां मेरे कोई ना कोई जानने वाला निकल जाता है। चाइंग ओल्ड इन तना बड़ा परिवार हो चुका है। मैं मानता हूँ कि भी ये मेरा अपना परिवार है। मैं भी इस परिवार का एक सदस्य हूँ तो इतना बड़ा परिवार देखके या इसी वाते कुशी तो होगी। महनती तो शुल से ही बहुत जादा थे पर जितनी महनत करते थे उसके मुताबिक एचिवेंड नी थे। अब साइंगोर में आके उनकी महनत रंग लाई है। और गाड़ी भी हमने एचिव कर ली है। छोटी-छोटी फिशों के लिए अब हमारको तरसना नहीं पड़ता। एकदम हमारी जो भी डिवांड होती हो पूरी हो जाता। बिना परिवार के साथ के बगयर कुछ भी नहीं हो सकता है। जिस टाइज मैं स्ट्रगल कर रहा था तो उस दराट भी इनका बहुत साथ रहा। झाल बहुत साथ के बगद साथ को तो झाल बहुत साथ को ज तो देखा आपने ये थे साई गोल्ड इंडिया के वो तमाम सूपरस्टार्स जिन्होंने कम समय में वो कर दिखाया जिससे दूसरों को साई गोल्ड इंडिया और इसके सिस्टम की ताकत का पता चलता है इन लोगों के पास कोई कॉलिफिकेशन तो नहीं थी पर इन्होंने सिर्फ कमपनी के सिस्टम को फॉलो किया और आज सफलता के शिखर पर हैं ये ऐसे नेटवरकर्स हैं जिनके बारे में कमपनी गर्व से कह सकती है कि इनको आने वाले कुछ समय में करोड़ पती बनने से कोई नहीं रोग सकता तो अगर आप भी इनके जैसा बनना चाहते हैं और काम्याबी की सीड़ियां चड़ना चाहते हैं तो बस आप भी जुड़ जाए साइं गोल इंडिया परिवार से जहां आपके सपनों को हकीकत में बदलने से कोई नहीं रोग सकता क्योंकि ये बिस्नस नहीं कुछ और है